जय हिंद, welcome to Vijaypath education Palampur. एक बार फिर से आज के इस नए सेशन में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज 17 मार्च 2024 को पूरे हिमाचल में हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट का एग्जाम कंडक्ट करवाया गया। सो उसकी, अ, आंसर की के साथ मैं आपसे यहाँ पे जुड़ चुका हूँ। एक बार शेयर आप ज़रूर कर दीजिएगा इस क्लास को। कितने क्वेश्चन आपके राइट आंसर रहते हैं वो भी आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। सिर्फ इंग्लिश मीडियम में ही आपसे हाई कोर्ट के एग्ज़ाम पूछे जाते हैं। इससे पहले भी 2019 या उससे पहले जो एग्ज़ाम हुए थे उसमें भी मोस्टली इंग्लिश, अ, मीडियम के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। बाइलिंगुअल आपका ये पेपर नहीं रहता है, तो थोड़ी सी दिक्कत यहाँ पे हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स को रहती है। तो आंसर की के साथ हम इस, अ, सेशन को शुरू करते हैं और साथ-साथ में अपने आंसर जो है वो आप चेक करते जाइएगा। In which, uh, city, first question था, in which city did the, uh, multinational military exercise Shanti Prayas 4 की बात की गई थी। तो ये होता है, अ, काठमांडू में। ऑप्शन नंबर ए जो है वो इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 2 था, the country recently join the international solar alliance ISA जिसको कहते हैं, तो ये इसको ज्वाइन किया गया था माल्टा। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट है, uh, where is the world first air taxi service जो अभी हाल ही में लॉन्च की गई है वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट 2024 में, तो दुबई, अ, जो है वो ऐसी पहली, अ, कंट्री जो है ये बनी है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 4, which country is set to launch the first luxury train. तो करंट अफेयर के क्वेश्चन काफी पूछे गए थे, इसका राइट आंसर रहेगा Saudi Arabia. Option number C इसका राइट आंसर। करंट अफेयर के क्वेश्चन अच्छे लेवल के आपसे पूछे गए थे। अ, नेक्स्ट फिफ्थ क्वेश्चन है, how many nationals, uh, nations are part of international energy agency I E A की बात की गई थी, तो कितने नेशंस की बात की गई है, तो 31 नेशन, इसका option number C right answer रहेगा। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन है, Grand Central Terminal Park Avenue New York is, is the word, ये क्या चीज है, रेलवे स्टेशन है, लॉन्गेस्ट है, लार्जेस्ट है, हाईएस्ट है, ये चीज आपसे पूछी गई थी, तो इसका option number A right answer रहेगा, ये लार्जेस्ट रेलवे स्टेशन है। और देखिए लेवल जो है वो कहीं ना कहीं पे बढ़ाया गया है हाई कोर्ट के क्लरिकल, अ, एग्जाम का। वर्ल्ड लेवल के क्वेश्चन आपसे यहाँ पे पूछे गए हैं। Entomology is the is the science that study, किस चीज के बारे में ये बताता है, तो इंसेक्ट के बारे में। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अ, 182 member of the UN, is continents, ये बात की गई थी यहाँ पे, इसका राइट आंसर रहेगा, अ, अफ्रीका। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 9, हिटलर पार्टी की बात की गई थी, अ, came into the power 1933 is known as, किस नाम से इसको जानते थे, तो क्वेश्चन नंबर 9 का राइट आंसर रहेगा Nazi party. Option number B इसका सही आंसर है। Golf player Vijay Singh belong which, which country, तो विजय सिंह जो है गोल्फ के प्लेयर हैं। अब ये, अ, फिजी से भी बिलोंग करते हैं, इंडिया के भी प्लेयर हैं, अ, लेकिन बात उन्हीं की की जाती है जो फेमस है। जैसे सचिन तेंदुलकर ज़रूरी नहीं कि एक ही नाम हो, लेकिन फेमस जो प्लेयर हैं वो इंडिया के हैं। तो इसी तरीके से गोल्फ प्लेयर जो काफ़ी फेमस हैं वो फिजी से बिलोंग करते हैं। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 11, the territory of the Porus who offered strong resistance to Alexander was situated between the rivers of। देखिए हिंदी मीडियम के बच्चों के लिए काफ़ी पजल यहाँ पे क्वेश्चन की एक फॉर्मेशन रहती है, क्योंकि उनको प्रॉपर ढंग से जब अगर क्वेश्चन समझ में ना आए तो फिर आंसर में कहीं ना कहीं पे दिक्कत रहती है। तो क्लरिकल एग्जाम के लिए मोस्टली होना चाहिए कि बायलिंगुअल पेपर तो आपको कंडक्ट करवाना चाहिए। तो इसका राइट आंसर रहेगा Jhelum and Chenab, option number B इसका सही आंसर है। तो मेरे को भी ये दिक्कत यहाँ पे देखने को मिली थी और बाकी कमेंट भी बच्चों ने किए थे कि बाइलिंगुअल अगर पेपर होता तो और ज़्यादा क्वेश्चन हमारे ठीक हो सकते थे रीजनिंग मैथ में, क्योंकि कुछ बच्चे हिंदी मीडियम में किसी सब्जेक्ट को पढ़ते हैं, हो सकता है मैथ वो इंग्लिश मीडियम में करते हैं, जीके हिंदी मीडियम में पढ़ते हो, तो उनके लिए फिर वहाँ पे थोड़ी सी दिक्कत वाली बात थी। Next, the theory of economic drain of India during British empire was propounded by, किसने प्रोपाउंडेड किया था? तो Dada Bhai Naoroji, option number B इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट था the treasury of Srirangapatna was sign between Tipu Sultan and, किसके बीच एक uh, समझौता जो है वो साइन uh, किया गया था? तो इसका राइट आंसर है 13 का option number B Cornwallis, option B इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट है to which profession early leader, जो क्वेश्चन नंबर 14 है, struggle from freedom of India mainly belong, किससे बिलोंग करते थे? लॉयर से बिलोंग करते थे, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट है 15 क्वेश्चन, uh, <clears throat> यहाँ पे इस 15 का जो राइट आंसर रहेगा, island was change to Lakshadweep act of parliament किस वर्ष में चेंज किया गया था? 1973, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है power to decide the election petition in the west, तो किसके पास पावर होती है? तो यहाँ पे इलेक्शन पिटीशन जो है वो यहाँ पे हाई कोर्ट के पावर, हाई कोर्ट के पास ये पावर होती है, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 17 है, which of the following is used as pencil, तो पेंसिल जो है वो ग्रेफाइट की बनाई जाती है, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर रहेगा। जनरल साइंस का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बेसिक सा क्वेश्चन है। 18 क्वेश्चन है, which metal forms an amalgam of other metal, तो 18 क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा mercury, option number B. Next है who invented the ball pen, तो देखिए काफी अच्छे लेवल के क्वेश्चन पूछे गए हैं। बॉल पेन जो है वो किसने इन्वेंट किया था, तो आ, यहाँ पे इसका राइट आंसर जो रहेगा वो बीरो ब्रदर्स रहेगा, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। फादर ऑफ ज्योमेट्री मैथ से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया तो यूक्लिड को माना जाता है, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर रहेगा। The commonly between What is the commonly between Kutty Shankar Lakshman and Sudhir Dhar? तो ये जो है इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि ये एक कार्टून की इंडस्ट्री से बिलोंग करते हैं, ड्राइंग कार्टून इनको कहते हैं। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर रहेगा। Next question, question number 22, the intersecting line draw on map and globes are, क्या कहा जाता है उनको? काफी अच्छा क्वेश्चन है, अच्छे लेवल का क्वेश्चन, उनको ग्राफिकल ग्रिड्स कहा जाता है। जो मैप और ग्लोब के बीच आपने देखा होगा, ग्लोब के बीच इस तरीके से लाइनें जो है वो खींची जाती हैं, तो उनको जो है वो जियोग्राफिकल ग्रिड कहते हैं। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर रहेगा। अगला प्रश्न है question number 23, the iron and steel industry of which of the following countries are almost fully dependent import raw material, कहाँ से इसको जो है वो मंग-, मंगवाया जाता है? 23 का राइट आंसर रहेगा जापान। ऑप्शन नंबर 20 का सही आंसर है। ये मैंने, अ, जनवरी मंथ की करंट अफेयर की क्लास में भी इस क्वेश्चन को मैंने करवाया था। The first death anniversary of Shri Rajiv Gandhi was observe as, तो किस डे से उनकी डेथ एनिवर्सरी को मनाया जाता है? तो इसका राइट आंसर रहेगा option number D, anti terrorism day. Option number D इसका सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 25, the, uh, centenary of Mahatma Gandhi arrive in South Africa was, कब इसको सेलिब्रेट किया गया था? इसका राइट आंसर है मई 1993, ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। Uh, the year 1991 was observe in India as, किस uh, एक थीम के साथ जो है वो इंडिया में, अ, 1991 को जो है वो मनाया जाता है। 26 का राइट आंसर रहेगा option number D, tourism. Tourism के लिए इसको मनाते हैं। The famous Dilwara temple, easy question है। क्वेश्चन नंबर 27 का राइट आंसर रहेगा राजस्थान, ये इसका सही आंसर रहेगा। दिलवाड़ा में राजस्थान, अ, अ, दिलवाड़ा जो है वो मंदिर राजस्थान में आता है। नेक्स्ट है Wadia institute of Himalayan geography is located at, कहाँ पे है ये? क्वेश्चन नंबर 28 का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी, देहरादून, ये इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न है डॉक्टर भीम साहब, अ, अंबेडकर यूनिवर्सिटी कहाँ पर लोकेटेड है? क्वेश्चन 29 का राइट आंसर रहेगा औरंगाबाद में है, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। रेशियो ऑफ नेशनल फ्लैग जो है वो टू रेशियो थ्री रहती है, पिंगली वेंकैया के द्वारा इसका इन्वेंट किया गया था। इजी क्वेश्चन है, ये आपसे बार बार एग्जाम में पूछा जाता है। कौन सा फैक्ट जो है वो करेक्ट है, ये आपसे पूछा गया था, तो इसका राइट आंसर रहेगा, अ, आउटर सिराज एरिया जो है वो कुल्लू कहते हैं और ट्रांसगिरी एरिया को सिरमौर कहते हैं। तो ऑप्शन सी, ऑप्शन ए और बी दोनों करेक्ट हैं, इसलिए बोथ आर करेक्ट, ये इसका right answer option number C. Lahaul is a derivative of Tibetan word, क्या कहा जाता है उसको तिब्बतन वर्ड, अ, वर्ड में? तो इसका राइट आंसर भी ऑप्शन ए एंड बी दोनों रहेंगे, इसलिए ऑप्शन सी बोथ ऑप्शन जो है वो इसका राइट आंसर रहेगा। अगला प्रश्न है which district is touch by Dhauladhar mountain range, Kullu, Mandi, Kangra, तो तीनों को ही टच करता है, इसलिए option number D all of these इसका राइट आंसर है। Which of the following district of Himachal fully situated in Shivalik zone, कौन सा एरिया फुली शिवालिक जोन में जो है वो आता है, तो शिवालिक में आता है ऊना, ये पहली रेंज है हमारी, उसके बाद धौलाधार आता है एंड नेक्स्ट है पीर पंजाल। नेक्स्ट है which place is known as little Greece in Himachal, किसे जाना जाता है, तो कुल्लू को जानते हैं, मलाना को। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर यहाँ पे रहेगा। अगला प्रश्न 36 है, लुनार की बात की गई है यहाँ पे, ऑप्शन नंबर 36 का बी कुल्लू इसका राइट आंसर रहेगा। अगला प्रश्न रोहतांग पास से रिलेटेड पूछा गया था, तो 37 का भी राइट आंसर कुल्लू रहेगा, क्योंकि ये कुल्लू में है, ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। अगला प्रश्न था लोकेशन एटीट्यूड के बारे में करेक्ट चीज आपको बतानी थी, तो जहाँ तक मेरे को यहाँ पे डिटेल मिली है तो ऑलमोस्ट ये सभी ऑप्शन जो है वो बिल्कुल सही हैं, बिल्कुल सही ऑप्शन ये यहाँ पे दिए गए हैं। तो इसका जो राइट आंसर है वो मैं ऑप्शन डी को ही टिक यहाँ पे करूँगा, बाकी ऑफिशियल आंसर की के ऊपर हम इसको चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट है who was who from Himachal the travel world highest motorable pass, जिन्होंने जो है वो दर्रा जो है वो पास किया था, उनका नाम है Bhupinder Singh, option number B इसका राइट आंसर रहेगा। अगला प्रश्न, Himachal was declared as hill state, hill state कब इसको बताया गया था, तो इसका राइट आंसर रहेगा सिक्सटी सिक्स, जिस दिन ये विशाल हिमाचल बना था 1966 में। नेक्स्ट है the lake concern connected the name of Lord Parshuram, तो किसे जाना जाता है, 41 का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए रेणुका, जो कि सिरमौर में है, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर रहेगा। अगला प्रश्न है 42 question, which of the other famous valley in Mandi district, Mandi में कौन कौन सी वैली है, चुराह वैली है, चौंतड़ा है, बलहा वैली है, तो ये सारी वैलीज जो है वो मंडी में ही है, तो फेमस है। ऑप्शन डी जो है वो इसका राइट आंसर रहेगा। हवन वैली कहाँ पे है, हवन वैली जो है वो राजगढ़ सिरमौर में पड़ती है, ऑप्शन ए राइट आंसर है। काफी बार आपको एग्जाम में विजय सर की जो क्लास रहती है उसमें आपको काफी बार करवाया गया है। क्वेश्चन नंबर 44 का राइट आंसर रहेगा option number A. Next question है क्वेश्चन नंबर 45, माउंटेन रेंज ग्लेशियर की बात की गई थी, तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो ऑप्शन नंबर सी रहेगा, बोथ, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट था रिपब्लिक फोर्ट कोरबास इन महाभारत बार, तो इसका जो राइट आंसर है 46 का ऑप्शन नंबर बी रहेगा, त्रिगत। नेक्स्ट है राजा सुशर्मन चंद्र से क्वेश्चन पूछा गया था, ब्रदर इन लॉ की बात की गई थी, 47 का right answer option number B रहेगा, दुर्योधन, ये इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न है आ, क्योंकि इन्होंने कौरवों का साथ दिया था, ये क्वेश्चन आपने काफी बार पढ़ा है, Bushahr state Rampur was establish by, किसके द्वारा ये एस्टेब्लिश किया गया था? तो 48 का राइट आंसर रहेगा option number B Lord Krishna के द्वारा। देखिए अच्छे डीप लेवल के क्वेश्चन आपसे पूछे गए हैं। Capital from Sarahan to Rampur कौन लेके गया था? 49 का ऑप्शन नंबर बी रहेगा राजा राम सिंह, ये इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न है Sirmaur was plundered by Timur in, कब इसको किया गया था shift? Option number B 1398 to 99, option B इसका राइट आंसर रहेगा। अगला है क्वेश्चन नंबर अमर सिंह थापा से रिलेटेड क्वेश्चन था और capture Kangra fort 180509 but under the territory of Jwalamukhi had to surrender it, तो किसके पास इसको किया गया था? तो इसका right answer option number A रहेगा महाराजा रणजीत सिंह। अगला प्रश्न है after getting defeating the hand of Maharaja Sansar Chand where did the Gorkha commander Amarjeet Singh Thapa, इसकी बात की गई थी। 52 का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी बिलासपुर, ये इसका सही आंसर है। नेक्स्ट था धामी प्रजामंडल जो है वो किसने कि, किसके द्वारा लीड किया गया था? तो सीताराम, ऑप्शन नंबर बी जो है वो इसका राइट आंसर रहेगा। धामी प्रजामंडल मूवमेंट की बात की गई है तो इसका राइट आंसर 53 का ऑप्शन नंबर बी रहेगा। अगला प्रश्न है भाल दो ना पाई दो, ये एक नारा जो है वो लगाया गया था, तो कब इसको लॉन्च किया गया था? तो इसका राइट आंसर 54 का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी 39 में, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। Historical building Shimla pact was sign, कब इसको साइन किया गया था? तो 55 का right answer option number A रहेगा बार्नस कोर्ट के द्वारा, ऑप्शन ए। ये भी हमने काफी बार जीके में पढ़ा है। Largest parliament constituency of Himachal and second in India. देखिए क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट है, पूरे हिमाचल की सबसे लार्जेस्ट और इंडिया की दूसरी सबसे लार्जेस्ट वो कौन सी कॉन्स्टिट्यूएंसी है पार्लियामेंट की? तो 56 का क्वेश्चन है ऑप्शन नंबर सी मंडी, ये इसका राइट आंसर है, ऑप्शन सी इसका सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट है the first building in Shimla was electric light was, तो इसका राइट आंसर रहेगा 57 का ऑप्शन नंबर, ऑप्शन 57 का ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहेगा। अगला प्रश्न है 58 महात्मा गांधी मर्डर ट्रायल नथुराम गोडसे, तो शिमला में जब इनके द्वारा किया गया था तो इनको रखा गया था कौन सी जेल में? तो 58 का जो राइट आंसर रहेगा वो वैसे डगशाई जेल है, बट यहाँ पे ऑप्शन दिया नहीं गया है, तो I think इसको ऑफिशियल आंसर की के ऊपर ही एक बार चेक करना पड़ेगा, या हो सकता है क्वेश्चन आपका गलत हो। वैसे डगशाई जेल जो है वो इसका राइट आंसर रहना था। 59 का था present day State Bank of India building was known as, किस नाम से इसे जाना जाता है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की बिल्डिंग को? तो 59 का जो राइट आंसर रहेगा आ, वो है ऑप्शन नंबर सी।
डेलहेज हाउस इसे हम कहते हैं। 60 जो आपका क्वेश्चन है उसमें आ, ये प्रॉपर इसका सॉल्यूशन जो है वो नहीं मिल पाया है। इसका ज़्यादातर आंसर उन्हीं को पता होगा जो शिमला में रहते हैं, जो लोकल वहाँ के लोग हैं, उनको इस चीज़ का पता होगा कि लोकेशन कहाँ पे पड़ती है। इंटरनेट या फिर बुक्स में इसका प्रॉपर सॉल्यूशन जो आंसर है वो नहीं मिल पाया है। तो आप एक बार कमेंट करके ज़रूर बताइएगा ऑप्शन इसका कौन सा राइट आंसर है क्वेश्चन नंबर सिक्सटी का। अगला प्रश्न है रीजनिंग से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे गए थे, तो अभी सिर्फ इसकी आंसर की को ही डिस्कस करेंगे और नेक्स्ट इसका जल्दी ही सॉल्यूशन का पार्ट भी मैं आपके लिए अपलोड कर दूंगा। क्वेश्चन नंबर 61 का option number B one by eight ये इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 62 का option number D K L L A ये इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 63 में आपको odd one out find out करना था, इंच फिर आउंस सेंटीमीटर या आर्ट, तो इसका right answer option number B रहेगा। Next which word belong the desert, desert से किस चीज को बिलोंग किया जाता है, रिलेट करता है, तो ऑप्शन 64 का बी रहेगा। नेक्स्ट 65 का राइट आंसर आपके पास रहेगा option number D sleep. Next question है 66, 66 का ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट आंसर रहेगा। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 67, इसका right answer option number D आपके पास रहेगा। अभी जस्ट मैं आपको आंसर की शेयर कर रहा हूँ और जल्दी इसका सॉल्यूशन पार्ट भी मैं आपके लिए अपलोड कर दूंगा। 68 का भी ऑप्शन नंबर डी आपके पास रहेगा। अगला प्रश्न है आपके पास यहाँ पे 69, 69 का ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे आपके पास सही रहेगा, I Q W option B. Next six seventy, seventy का option number C right answer यहाँ पे रहेगा। क्वेश्चन नंबर 71 का ऑप्शन नंबर डी आपके पास रहेगा, डी फोर, ये इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न है 72 क्वेश्चन, तो 72 का यहाँ पे ऑप्शन नंबर आपके पास डी राइट आंसर रहेगा, ऑप्शन नंबर 4 ये इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर जो 73 है इसका राइट आंसर, इसका right answer option number second रहेगा, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहेगा। अगला प्रश्न है सेवेंटी फोर, सेवेंटी फोर का क्वेश्चन राइट आंसर रहेगा option number C one three two four five, ये इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 75, 75 का ऑप्शन नंबर डी फादर इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 76 जो है, 76 का option number B right answer रहेगा। 77 का option number D 96542 ये इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 78 का option number C nine three by फाइव डेज इसका राइट आंसर रहेगा। तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 79 का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए, 1400। ये आपका हिट एंड ट्रायल से आपका इजीली क्वेश्चन जो है वो बन रहा था, यानी कि अगर आप इसको ऑप्शंस के थ्रू सॉल्व करेंगे तो डायरेक्ट क्वेश्चन आपके पास यहाँ पे निकल के आ रहा था। देखिए सबसे बड़ी बात यहाँ पे ये भी है कि हाई कोर्ट का जो आपका एग्जाम है उसको अगर बाइलिंगुअल करवाया जाता तो काफी अच्छी बात थी। देखिए अगर 78 क्वेश्चन को देखें तो यहाँ पे जो एग्जामिनर ने जिस तरीके से क्वेश्चन ये टाइप किए हैं वहां पर भी ये गलती देखने को मिल रही है। तो अगर इतना ज्यादा टाइम अगर पेपर के लिए होता तो एटलीस्ट उनको एक प्रॉपर ढंग से पेपर जो है वो कंडक्ट करवाना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 80 का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर सी रहेगा 1190 रुपीज। 81 का, अब ये कंप्यूटर से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे गए थे क्योंकि क्लरिकल एग्जाम है। Which among following associated with monitor, monitor के साथ रिलेट करता है, अ, सीआरटी। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर, अ, 82 एलसीडी की फुल फॉर्म पूछी थी, लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले होती है, ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। इनपुट डिवाइस नहीं है <clears throat> तो इनपुट डिवाइस नहीं है तो वो है ऑप्शन नंबर डी प्रिंटर, इसका राइट आंसर ये रहेगा। लेकिन आपको ध्यान रखना है जब आप हायर स्टडी अगर इसके बारे में करेंगे तो प्रिंटर इनपुट और आउटपुट बोथ में काउंट किया जाता है, क्योंकि आजकल के जो प्रिंटर हैं वो विद स्कैनर आते हैं। उस पहले टाइम में क्या होता था कि स्कैनर आपको अलग लेना पड़ता था, प्रिंट करने के लिए प्रिंटर अलग लेना पड़ता था, लेकिन आज के जो प्रिंटर आ रहे हैं उसमें फोटोस्टेट की मशीन पहले से ही होती है, इनबिल्ड होती है। तो वो अगर हायर लेवल का एग्जाम है तो उसके लिए आपको ध्यान में रखना है बोथ का काम करता है, इसलिए ऑप्शन डी इसका राइट आंसर रहेगा क्योंकि स्कैनर इसमें अलग दे दिया गया था। Question number 84, switch network is use to किसके लिए किया जाता है? तो network connect system to on network, option A इसका राइट आंसर रहेगा। ओड वन आउट आपको ढूंढना है यहाँ पे, spyware, malware, virus and hub. तो 85 का right answer option number D रहेगा क्योंकि बाकी सारे एक वायरस के नाम हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अ, 86, इसमें आपको लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में बताना है। 86 का ऑल ऑफ दीज इसका राइट आंसर रहेगा। एल्गोरिदम क्या होता है या आपसे पूछा था, step by step procedure to calculation, एक प्रोग्राम्ड एक्शन होता है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर रहेगा। अ, एमपीजी एक्सटेंशन की बात आपसे यहाँ पे पूछी गई थी, इसका राइट आंसर यहाँ पे आपके पास रहेगा 88 का ऑप्शन नंबर सी, वीडियो इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है कंप्यूटर मस्ट हैव, क्या होना चाहिए कंप्यूटर में? 89 का option number B operating system इसका सही आंसर है। अगला है डीएनएस इज एब्रीवेशन ऑफ, किसके लिए काम किया जाता है? 90 का राइट आंसर रहेगा option number D domain name service. अगला प्रश्न है व्हाट इज मदरबोर्ड, क्वेश्चन नंबर 91 का option number C right answer रहेगा। 92 नोट अ ब्राउजर की बात की गई थी, तो कैशियो जो है वो एक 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 टाइप का कैलकुलेटर है, ये ब्राउजर नहीं है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। कंप्यूटर काफी इजी पूछा गया था, लैन की फुल फॉर्म आपसे पूछी गई थी, लोकल एरिया नेटवर्क होता है, ऑप्शन ए राइट आंसर है। Type of a printer, not a type of printer की बात की गई थी, तो रबड़ व्हील जो है इसका राइट आंसर रहेगा, ऑप्शन नंबर सी। 95 में देखिए फुल फॉर्म से ही तीन चार क्वेश्चन पूछ लिए गए हैं। यूएसबी की फुल फॉर्म होती है universal serial bus, option B right answer रहेगा। अगला प्रश्न है कंप्यूटर सिक्योरिटी कैसे इंक्रीज की जा सकती है, फायरवॉल से, एंटीवायरस से, पासवर्ड लगा सकते हैं, तो ऑल ऑफ दीज इसका ऑप्शन डी राइट आंसर रहेगा। When a document is opened in computer is temporary stored in, कहाँ पे उसको स्टोर किया जाता है, तो रैम में स्टोर करते हैं हम उसको, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। 98 का set of virus which carry information in a control manner, तो इसका राइट आंसर 98 का रहेगा option number B system bus. Mouse, track ball and joystick किसके एग्जाम्पल हैं, तो ये काम करते हैं पॉइंटिंग डिवाइस के। जैसे अगर आपको माउस का एक आइकन देखना हो तो इस तरीके से दिखता है, एक एरो कर्सर जो होता है, तो वो पॉइंट करते हैं, तो पॉइंटिंग डिवाइस इसलिए कहते हैं। ऑप्शन सी राइट आंसर है। जीयूआई की देखिए फुल फॉर्म पूछी गई थी, चार क्वेश्चन आपसे फुल फॉर्म के ही पूछ लिए गए हैं। ग्राफिकल यूजर इंटरफेस कहते हैं इसको, तो इसका ऑप्शन नंबर डी जो है वो राइट आंसर रहेगा। तो ये हमने हाई कोर्ट एग्जाम के सारे क्वेश्चन डिस्कस किए। आई होप आपके ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन यहाँ पे सही रहे। सिर्फ एक ही बात हाई कोर्ट की यहाँ पे थोड़ी सी गलत लगी कि अगर पेपर बाइलिंगुअल कंडक्ट करवा देते तो काफ़ी अच्छा रहता, क्योंकि 2019 या उसके बाद का जो एग्जाम ये अभी हुआ है तो उसमें कोई भी चेंज वो नहीं लेके आए और ज़्यादा करंट अफेयर के क्वेश्चन ज़्यादा आपके लिए डाले गए थे। इसीलिए हमारी जो करंट अफेयर की जनवरी मंथ की वीडियो है उसमें से दो तीन क्वेश्चन आपके यहाँ पे डायरेक्ट टू डायरेक्ट पूछे गए थे। आई होप ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आपके सही हों। जल्दी ही मैं इसकी जो डिस्क्रिप्टेड वीडियो है विद डिटेल के साथ, विद सॉल्यूशन के साथ, वो मैं आपके साथ जल्दी ही शेयर करूंगा। वीडियो को शेयर करें, लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय हिमाचल।